विधानसभा चुनाव समाप्त होते ही भाजपा लोकसभा चुनाव में जुट गई। पार्टी चुनाव कार्यालय प्रारंभ कर व्यवस्थित सेटअप देना चाहती है। डिप्टी सीएम अरुण साव ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कहा कि कांग्रेस इस समय मुद्दा विहीन और नेतृत्व विहीन है। पूरी कांग्रेस पार्टी दिशाहीन हो चुकी है। जिस प्रकार इंडी गठबंधन के हालात हैं, वही कांग्रेस का है। लोकसभा चुनाव के प्रत्याशी चयन पर अरुण साव ने कहा कि बीजेपी में प्रत्याशी चयन की एक निश्चित प्रक्रिया है। समय में पार्टी प्रत्याशियों की घोषणा हो जाएगी। पार्टी चुनाव की तैयारी में पूरी तरह से जुट गई है। इंडी गठबंधन में दरार आने पर उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने तंज कसते हुए कहा कि हम शुरू से ही बोल रहे हैं कि ये घमंडी गठबंधन है, शुरू से ही लड़ रहे हैं। जब से गठबंधन पर बातचीत हुई, शुरू से हो रहा है विवाद। ये बताता है कि गठबंधन का क्या हश्र होने वाला है।
नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व ने देश ने हर क्षेत्र में तरक्की की है, हर क्षेत्र में ऊंचाइयों को छुआ है और जिस प्रकार से देश की अर्थव्यवस्था मजबूत हुई है, देश में अधोसंरचना का विकास हुआ है और ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां पर देश ने इन दस सालों में तरक्की न किया हो और देश आगे बढ़ा है। और उम्मीद है कि इस बजट में भी देश को आगे बढ़ाने के लिए, आम जन के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए प्रावधान होगा। देखिए, मुझे ये लगता है, हम शुरू से ये बोल रहे थे ये घमंडी गठबंधन है, इंडी गठबंधन है और ये तो शुरू दिन से लड़ रहे हैं। जिस दिन से इनके गठबंधन की बातचीत हुई, एक साथ खड़े होके हाथ जोड़ के फोटो खिंचवाए और उसके बाद से आपस में जिस प्रकार से इनके विवाद हुए हैं तो ये बताता है कि गठबंधन का क्या हसर होने वाला। मैंने आपको पहले ही कहा कि जनता कांग्रेस से बहुत दूर जा चुकी है, क्योंकि कांग्रेस ने जनता के साथ हमेशा अन्याय, ठगी और धोखा ही किया है और इसलिए कांग्रेस के बड़े नेता भी डर रहे हैं। तो मुझे लगता है इसका यही कारण है कि जनता आ, में उनका कोई पकड़ अब नहीं है। खड़गे जी का बयान ये स्पष्ट रूप से बताता है कि कांग्रेस पार्टी हार मान चुकी है कि जनता में उनकी कोई पैठ नहीं है। आज जनता चाहती है तो नरेंद्र मोदी जी को चाहती है, ये खड़गे जी के बयान से स्पष्ट हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी 11 की 11 लोकसभा सीट जीतने की तैयारी कर रही है और जनता का भरपूर आशीर्वाद हम सबको प्राप्त हो रहा है। माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व पर chattisgarh की जनता को पूरा भरोसा है। जहां तक कांग्रेस की न्याय यात्रा का बात है तो जिन्होंने 75 साल तक लगातार देश और देश की जनता के साथ अन्याय किया हो, आज न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। विधानसभा, पांच राज्यों के विधानसभा के चुनाव के पूर्व भी यात्राएं निकली थी और उस यात्रा के निकलने के बाद chattisgarh कांग्रेस के हाथ से गया, राजस्थान कांग्रेस से हाथ से गया, मध्य प्रदेश में बड़ी उम्मीद लगा के बैठे थे, कुछ नहीं मिला। तो न्याय यात्रा का कोई लाभ कांग्रेस पार्टी को नहीं मिलेगा। chattisgarh में 11 की 11 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी और केंद्र में माननीय नरेंद्र मोदी जी लगातार तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनेंगे।
ये कौन?